तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, capcut में न्यू प्रोजेक्ट में जाएं और यहाँ से क्या करना है, फ़ोटोज़ में जाना है। और फ़ोटोज़ में जाने के बाद ये वाला बैकग्राउंड को सिलेक्ट करके ऐड करें और ये जितनी भी चीज़ें मैं यहाँ पे इंपोर्ट करने वाला हूँ ये सारी आप लोगों को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, आप लोगों ने ये वीडियो कंप्लीट देखनी है, थोड़ा सा भी स्टेप इधर उधर हुआ ना तो आप लोगों की वीडियो ठीक नहीं बनने वाली। अब क्या करना है, ये जो एंड पे लोगो आ रहा है इसको डिलीट करें और अब क्या करना है, इसकी ड्यूरेशन को हम लोगों ने ज़्यादा कर देना है, तकरीबन 16 सेकंड पे, तो 15 सेकंड से ज़्यादा ही होनी चाहिए ड्यूरेशन। अब क्या करना है, बैक जाएं, ओवरले में जाएं, ऐड ओवरले, और अब ये वाली इमेज को आप लोगों ने यहाँ पे ऐड करना है। और अब क्या करना है, इसको आप लोगों ने इस तरह से फुल स्क्रीन कर देना है और इसकी ड्यूरेशन भी इक्वल कर लेते हैं। और अगेन बिल्कुल स्टार्ट पर आते हैं, ऐड ओवरले में जाएं। अब क्या करना है, ये वाली जो इमेज है इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड करें और इसको भी आप लोगों ने इसी तरह फुल स्क्रीन कर देना है और इसकी ड्यूरेशन भी इक्वल कर लेते हैं। अब क्या करना है, अगेन बिल्कुल स्टार्ट में आते हैं, ऐड ओवरले में जाएं और यहाँ से आप लोगों ने ये वाली जो इमेज है इसको आप लोगों ने यहाँ पे ऐड करना है और इसको भी आप लोगों ने इस तरह से फुल स्क्रीन कर देना है और इसकी भी ड्यूरेशन इक्वल कर लेते हैं। अब क्या करना है, अगेन बिल्कुल स्टार्ट पे आते हैं, अगेन ऐड ओवरले में जाएं और यहाँ से क्या करना है, ये वाली इमेज को सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड करना है और इसको भी फुल स्क्रीन कर लेते हैं और इसकी भी ड्यूरेशन इक्वल कर लेनी है। अब क्या करना है, बिल्कुल स्टार्ट पे अगेन आते हैं, ऐड ओवरले में जाएं, फोटोज़ में जाएं और यहाँ से आप लोगों ने अपनी इमेज को सिलेक्ट करके ऐड करना है, जो भी इमेज आप लोग यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं। तो अपनी इमेज को सिलेक्ट करने के बाद क्या करना है, रिमूव बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करें तो आप लोगों का जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा। इसके बाद क्या करना है, इसका साइज़ थोड़ा सा स्मॉल करते हैं और इसको यहाँ पे लेके आते हैं। अब क्या करना है आप लोगों ने, यहाँ पे आप लोगों ने इस टूल बार को स्लाइड करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन है लेयर का, तो लेयर में जाएं, इसको आप लोगों ने नंबर थ्री पे करना है। अगर आप लोग किसी भी और नंबर पे करोगे ना तो ये इमेज बिल्कुल ख़राब हो जाएगी, तो आप लोगों ने इसे नंबर थ्री पे ही रखना है और सारी इमेजेस को ऐसे ही सिलेक्ट करना है जैसे मैंने किया, अदरवाइज आप लोगों की वीडियो ख़राब होने वाली है। तो इसे डन के ऊपर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे अपनी इमेज को हम लोग यहाँ पे एडजस्ट करते हैं। तो अभी आप लोग देख सकते हैं मैं इमेज को नीचे लेके जाऊँगा ना तो ये गायब होना शुरू हो चुकी है, तो इसीलिए हम लोगों ने इसे बिल्कुल एक तरतीब में लेके आना है। तो इसको हम लोग यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं, यहाँ पे ठीक है। अब क्या करना है, अपनी इसी इमेज को सिलेक्ट करके आप लोगों ने यहाँ पे स्टाइल में जाना है, यहाँ से मांगा ये वाला जो इफेक्ट है इसको सिलेक्ट कर लें।
तो यहाँ पे देख सकते हैं एक कार्टून किस्म का इफेक्ट जो है वो अप्लाई हो चुका है। तो इसे डन करते हैं। तो मैं यहाँ से अंडो करके दिखाता हूँ। तो पहले इमेज इस तरह थी, अब इमेज इस तरह की हो चुकी है। तो ये बहुत ही ज़रूरी है इफेक्ट अप्लाई करना। तो अब क्या करें, इसको सेलेक्ट करें और इसकी ड्यूरेशन भी इक्वल कर लेनी है अपनी वीडियो के। और अब क्या करना, आप लोग चाहें तो ये जो ऊपर ईद लिखा हुआ आ रहा है इसको आप लोग यहाँ पे एडजस्ट भी कर सकते हैं जहाँ पर भी करना चाहें। और इसके बाद क्या करना है, यहाँ से बैक जाते हैं, अगेन बैक जाते हैं और यहाँ से अब क्या करना, अपनी बिल्कुल पहली वाली इमेज के ऊपर क्लिक करें, एनिमेशन में जाएं और इनके ऊपर जाएं और यहाँ से आप लोगों ने क्या करना है, शेक टू के ऊपर क्लिक करना और ये जो बार है इसको आप लोगों ने 1.5 से 2 सेकंड के दरमियान में रख देना है। तो आप लोग देख सकते हैं ये किस तरह की एनिमेशन बन चुकी है हमारे पास। और अब क्या करना है, इसके आगे वाली जो इमेज है इसके ऊपर क्लिक करें, अगेन एनिमेशन में जाते हैं, इन में जाएं। तो अब क्या करना आप लोगों ने इसको स्लाइड करना है। यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है जूम इन का, तो इसके ऊपर क्लिक करें और इसकी बार 0.7 तक कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं किस तरह की एनिमेशन बन चुकी है, इसे भी ओके करते हैं। तो अब क्या करना है, ईद मुबारक वाली इमेज को भी सिलेक्ट करके एनिमेशन में जाएं, इन में जाएं और फेड इन कर लेते हैं, इसकी ड्यूरेशन कर लेते हैं 1 सेकंड, ओके। तो अभी क्या करना, अपनी इमेज को स्लाइड करें और इसको आप लोगों ने यहाँ से इस तरह से स्लाइड करके 1 सेकंड तक ले जाना है ताकि 1 सेकंड के बाद हमारी इमेज शो हो। और इसके बाद इसके ऊपर क्लिक करें, एनिमेशन में जाएं, इन में जाएं और फेड इन सेलेक्ट कर लें और इसको आप लोगों ने 0.5 ही रखना है। तो अभी क्या करें, यहाँ से बैक जाएं, अगेन बैक जाएं और क्या करें, अपनी वीडियो को आप लोगों ने यहाँ से एक्सपोर्ट करना है। और अभी आप लोगों ने क्या करना है, अगेन न्यू प्रोजेक्ट में जाएं, जो भी वीडियो सेव किया उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड करें, ओवरले में जाएं, ऐड ओवरले में जाएं और यहाँ से क्या करना है, ये वाली वीडियो को सिलेक्ट करके ऐड करें और इसको फुल स्क्रीन कर दें। अब क्या करना है, स्प्लाइस में जाएं, यहाँ से आप लोगों ने क्या करना है, लाइटनिंग पे क्लिक करना है, ओके। और यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह की पत्तियाँ आना शुरू हो चुकी हैं। अब क्या करें, बैक जाएं, ऐड ओवरले में जाएं, यहाँ से क्या करना है, फोटोज़ में जाना है, ये वाली इमेज को सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड करें और इसको फुल स्क्रीन कर दें। और अभी क्या करना है, आप लोगों ने यहाँ से बैक जाना है, ऐड ओवरले में जाएं और वीडियोस में जाके ये वाली वीडियो को सिलेक्ट करके आप लोगों ने यहाँ पे ऐड करना है, इसे फुल स्क्रीन करते हैं और बिल्कुल नीचे लेके आएँ। और अब क्या करना है, स्प्लाइस में जाएं और बिल्कुल एंड पे ऑप्शन है डॉज, इसके ऊपर क्लिक करें, डन। और अभी आप लोग देख सकते हैं हमारे पास इस तरह का यहाँ पे लिरिक्स शो होना शुरू हो चुका है। तो अभी आप लोग चाहें तो और डार्क करना चाहें तो ऐड ओवरले में जाएं, फोटोज़ में जाएं, ये वाली इमेज को सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड करें, इसको फुल स्क्रीन करते हैं।
अब क्या करना है, इसको आप लोगों ने यहाँ से लेयर में जाके नंबर थ्री पे कर देना है। तो अभी देखते हैं, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा हमें यहाँ पे दिखना शुरू हो चुका है। तो इसको आप लोग थोड़ा सा और इसका साइज़ इंक्रीज़ करते हैं ताकि फ़ोन जो है वो थोड़ा सा बड़ा नज़र आए। अब क्या करना है, अपनी सारी लेयर्स को सिलेक्ट करें और इनकी ड्यूरेशन आप लोगों ने इक्वल करनी है अपनी ये वाली साउंड के जो लिरिक्स वाला साउंड है ना। अब अपनी सारी वीडियोस को आप लोगों ने यहाँ पे एडजस्ट करना है। यहाँ से इसको स्प्लिट करके डिलीट करते हैं और इसको यहाँ से इस तरह से कम कर लेते हैं और ये डिलीट कर देते हैं। अब जो रह गई है इमेज वो ये है, इसकी ड्यूरेशन भी इक्वल करते हैं। तो भाई लोग आप लोग देख सकते हैं हमारी जो वीडियो है वो रेडी हो चुकी है। अब चाहे इसको टिकटॉक पे शेयर करें, व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाएं, जहाँ भी लगाना चाहते हैं आप लोगों की मर्जी है। सिंपली एरो के ऊपर क्लिक करें और अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लें। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। तो मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।